श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे चार दिवसीय दौरे पर भारत आ रहे हैं। इस दौरान वो रक्षा कारोबार, समुद्री सुरक्षा सहयोग समेत कई अहम मसलों पर बातचीत करेंगे। राजपक्षे का वाराणसी, सारनाथ, बोधगया और तिरुपति भी जाने का कार्यक्रम तय है। नवंबर में अपने छोटे भाई गोतबाया राजपक्षे के राष्ट्रपति बनने के बाद महिंदा का यह पहला विदेश दौरा है। वहीं महिंदा भारत आने पर राष्ट्रपति कोविंद, पीएम मोदी और विदेश मंत्री एस जयशंकर समेत कई नेताओं से मुलाकात करेंगे। महिंदा ने मुलाकात को लेकर कहा कि इन मुलाकातों से दोनों देशों के रिश्तों को और मजबूती मिलेगी। इस दौरान पीएम महिंदा भारत से मिलने वाले 45 करोड़ डॉलर के कर्ज को भी अंतिम रूप दे सकते हैं। दरअसल बीते नवंबर में राष्ट्रपति बनने के बाद गोतबाया भारत आए थे, जिस दौरान पीएम ने श्रीलंका को कर्ज देने का वादा किया था। महिंदा के साथ 10 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल भी भारत आ रहे हैं। तो श्रीलंका के प्रधानमंत्री का भारत का दौरा है। भारत आने पर वाराणसी, सारनाथ, बोधगया और तिरुपति जाने का भी उनका कार्यक्रम है। इसके साथ साथ भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विदेश मंत्री एस जयशंकर से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरान भारत से मिलने वाले पैंतालीस हजार करोड़ डॉलर के जो कर्ज है उस पर अंतिम मोहर लग सकती है।